हलो दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपके साथ बहुती टेस्टी और हेल्दी सबजी के रेसिपी, मैं आपसे शेर करने वाली हूँ, सेम की फल्ली की सबजी, इसको बनाना बहुती आसान है, और ये हेल्दी के लिए भी बहुती अच्छा होता है, इसका जो नार ह है, जिन लोगों को कॉंस्टिपेशन है, उसके लिए बहुत फाइदमन होता है, चलिए इसको बनाना शूरू करते हैं, पहले हम इसके इंग्रिडेंस देख लेते हैं, 400 गिराम मैंने सेम की फली लिया है, इस तरह से मैंने इसको काट कर, चेक करकर धो कर रख लिया है, आप चाहिए तो इसको बारिक भी काट सकते हैं, एक विडियम साइस के टामाटर, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, एक कटे हुए प्यास, एक टेबल इस्पून कश्मीरी लाल मिच का पाउडर, पाउट इस्पून हल्दी पाउडर, ग्यास के फ्लेम काट करकर मैंने कुकर को रख लिया है, अब हम उसमें एक से देट टेबल इस्पून आईल को डाल देंगे, और उसको गरम होने देंगे, आदा इस्पून हम उसमें राई को डाल देंगे, राई को हम फटने देंगे, देखिए हमारा राई अच्छी तरह से फट चुका है, अब हम उसमें, प्यास को आट कर देंगे, और हम इसको अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे, अब हम इसमें कड़ी पत्ते को भी आट कर देंगे, और इसको अच्छी तरह से हम तल लेंगे, गोलन ब्राइन हो चुका है अब हम उसमें टमाटर को भी आड़ कर देंगे और एक मिड़र तक हम टमाटर को भी गला लेंगे अब हम इसमें सब्जी को आड़ कर देंगे आदा से एक मिड़र तक हम सब्जी को भी अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे स्वाद अनुसार नमक को आड़ कर देंगे मिर्ची पाउडर हल्दी पाउडर को भी आड़ करकर इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे दो से तीन टेबल इस्पून हम इसमें पानी को आड़ कर देंगे कुकर के डखन को बन करकर एक सीटी आने देंगे एक सीटी आ चुका है अब हम कुकर के डखन को खोलकर जो भी पानी है हम इसको सुका लेंगे हमारा सेम की फली हुआ तयार अब हम इसको सरिंग लेट में निकाल लेंगे और इसको गरम सरू किजिए वोटी केसा या दाल चावल के साथ आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्रै करें और अपने कमेंट्स में बताएं कि यह रेसिपी आपको कैसा लगा अगर आपको मेरा यह रेसिपी अच्छा लगा तो आप मेरे वीडियो की नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए झाल आपको मेरे लाइक का बटन ज़र आपको मेरे पूलिए टार्षों ज़रूर अबापको लाइक करना पहाँ परूलिए